बीते कुछ दिनों में पवन कुमार के खेतों ने लड़ खड़ाते होसलों को संभलते देखा है इस देश को पल-पल बदलते देखा है और देखा है पवन कुमार के कभी नरुकने वाले जजबे को क्योंकि अगर वो रुक चाएगा तो दाना-दाना कैसे अपने खाने वाले तक पहुँच पाएगा पवन कुमार ना कभी मुश्किलों की मार से टूटा ना देश के हालाद से वो चुप-चाप यहां खेतों में काम करता गया वहां धीरे-धीरे सब कुछ संभलता गया इंडिया की रसोई कभी ठंडी ना पड़े इसका ख्याल पवन और उसके जैसे हजारों के सान दिन रात मेहनत करके रख रहे हैं और कैस्ट्रोल सियारबी खेतासन रख रहा है उनकी सेहत का ख्याल इनकी तरह आप भी आज ही कैस्ट्रोल सियारबी के इतासना को बनाए अपनी दिन चर्या का हिस्सा और डालिए अपनी जिंदगी में सेहत का इंधर क्योंकि किसी ने ठीक ही कहा है जान है तो जहान है इंडिया का एंजिन अंदर से स्ट्रॉंग जान है